आप सभी को आज बिसाखी का जिस तरीके से तेहार है आप सभी को शुब कामना है बिसाखी के तेहार के उपलक्ष पर तो आज हम यंग इंडिया जो है वो आपोचा है चक गोटा लकनपूर कटुआ में जहां पर आज बिसाखी के तेहार के उपलक्ष पर ये मेले का आयोजन किया गया है चक गोटा के इस मैदान में होकी जादुकर ध्यांचंद के नाम पर ये ग्राउंड जो है उसका नाम रखा गया और यहां पर आज बसाखी का तिहार मनाया जा रहा है मेले का मेला और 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 कवटी के मैच भी यहां पर करवाए जाएंगे इस उपलक्ष प्र…… तो आपको बताते चले की बसाखी का तिहार फूरे उत्तरी भारत में बहुत ओर स्टdı को जो से मनाया जाता है द्यहों की कोटाई के उपलक्ष पर खषणों की खुशी के रूप में इस तैहार वा पनाया जाता है तो वही प्रता यहां पर भी आज अपनाई गई है अपलक्ष पर पुरे मनाया जा रहा है सिथार को तो इस के पहले यह कडिआ में किया जाता है लैकिन अब उब और करने के कारण है बिद्धान में मनाया जारा है तमाम लोग यहां पर आये हैं और इसके साथ साथ ही युवाओं के लिए यहाँ पर एक बहतर अफसर बनकर ये ग्राउंड उढ़ा है कि यहाँ पर अलग लग खेल प्रतियोगिताओं का करवा ही जाती है इस बादान में जो इस ग्राउंड जो है जो इसके और्गनाईजर है शिव्दंदन जर जी उनका ब किसानों के लिए जो इस तरीके से इसार मनाया जाता है बेशक देश के अंदराज किसान हत्या अत्म हत्या कर रहे है लेकिन जो पारंखरिक परता है वह अभी भी जी ध्वी धौनी ही रहनी चाहिए कि बसाकी का तहार ये पूशी प्रकट करता हुआ तेहार किसानों का कर दो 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 हम इस वकत खड़े हैं होकी जादूगर ध्यानचंद स्टेडियम में जहां पर आज बसाखी का तेहार मनाया जा रहा है तो हमारे साथ कुछ यूवा जुड़े हुए हैं इसे बात करना चाहेंगे कि आप यह क्या संदेश देना चाहेंगे जहाएंगे बशाखी कको मneyना चाहेंगे जो हम सभी लोगों को किठे मनाना चाहिए बहुत खुशी का दिन है और जाम मेरे को जैसे की संदेश मिला और मैं आया मन बहुत ही खुश हुआ जहां के देखकर की विसाखी का त्योहार चल रहा है और दियान चान्द होकी यो जादुगर थे माने जाने उनकी जाद में जो इस टीम को लेके आगे कांजिव कर रहे हैं उनकी जादगीरी में बच्चों को लेके कवड़ी का मैच हो रहा है बहुत है खुशी को देखते हुए और बहुत साखी के इतने बड़े दिन पर मैं सभी को कहता हूँगी मिल जूल कर जहे खुशी तेहार मरमा चाहिए तो नमस्कार इस समय में लोग चक गोटा में हैं मेजर ध्यांचन स्टेडियम में और हमारे आती यहां पर यूबाओं के साथ साथ थोड़े सीनियर साथी भी है आई इन से बात करते हैं आज विसाकी के पावन अपसर पर और क्या संदेश देना चाहते हैं यह हमारे समाज को आई इन से बात करने के लिए तो विसाकी पर आप क्या संदेश देना चाहेंगे बिसाखी पर मेरा संदेश है कि जो नौजवान हमारे बच्चे हैं वो सही रास्ते पर आने के लिए जो स्पोर्ट्स है जो हमारा कुल्टर है उसको बढ़ाने के लिए वो इसमें वागीदारी लें इसमें हिस्सा लें तांके जो हमारी एक प्राने जो रिवास थे जो हम को अपने समाज को अपने घर को परिवार को सब को अस्वस्त बना सके तो उसी के उपलक्ष में हैं जो हमारी जो आपकी जादूगर ध्यानचंड जी है उनके नाम पर यह स्पोर्स पॉंसल बनाई है चाक गोटा में जो और जिस्टर है बाकाइदा जमू किश्मीर गवर्म झालीट किया जाएं तो जहां पर बहुत अच्छे प्रोग्रम जो है वो और नाज किया जाते हैं तो उसी क्ये प्लक्ष माइचा अपर यहां फेसला किया किया के जिस आखी के दिन जहां पर हम एक शिरुआत करें तो बहुत स्टीम है अगोई हु गरदी का मैच हो रहा है उनके अंदर यह उसा कि वो इसमें हिस्टा ले रहे हैं तो एक शुरू आता है है प्रयास हो रहा है हम देखिए इसके आगे हम और जो अच्छे प्रोग्राम है वो कोशिट करें अलमोस पर देखा गया है कि जम्मो कश्मीर के स्टेट की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर स्पोर्ट्स का इतना ज्यादा अक्स्पोजर नहीं है मैं बहुत सरकार भी इतना ध्यानी देती एक है और खासकर कठूवा जैसे एरिया में जहां पर इसको रूरल एरिया कहा जा सकता तो यहां पर इस तरह के स्टेडियम में और यूथ की जो पार्टिसपेशन है वो किस तरह से आप देखते हैं और किस तरह से अगर यूथ को यहां पर लाना चाहे किस तरह से यूथ के लिए क्या है? देखे, मैं आपको बताऊंगा कि यूथ को स्पोर्स में पाटि स्वेट करवाने के लिए गौवर्मेंट की तरफ से बहुत सी स्कीम्स हैं. वह जगाद थीम्स स मिल्ड़ पहुंच इसे थे पॉंच को सही तरीके से नौजवानों तक नहीं पहुंचती नहीं भाहरे जहां पर पर जयांट के न эффक्तियूंट हम कह सकते हैं कि जैसे राइड to प्ले ज़ो है वो मिले हर बच्चे को हर स्कूल के अंदर खेलने के लिए प्ले एफिério बच्चे वहाँ पर खेले लेक्न उसमें कमी है के प्ले फिर्द निया स्कूल हो नकि के जो हमारे बहाँ पर जो सिखाने वाले लोगे है स्पोर्स के लिए वह बाइंगे तक त्यार नी ओपाई है कि का नी डिवल्बव सुद्स का दूसरा ही मारे सुद्स कान्स की तरफ से होती हैं जो हर जो जितनी भी मारे डिफरंट गेम जैंट उनकी आसे शनी जो कि जिलास तर पर बनी हुए लेकिन ऐसे शीच्य आएई कि सब यह स्कूलों में जाकर वही बच्चे जो यूसर स्पोर्ट की तरब से खेलते हैं वहीं उसमें खेल रहे हैं उनको और चोटा मोटा प्रोग्राम किया और चंद जो हैं वह उनको सेलेक्ट करके वह नैशनल में पार्टी सुषिशन जाते हैं अगर कॉंसल का काम है कि जैसे डिस्टिक चैंपिंशिप होती है अपनी जिला के जितने भी दूर द्राज के लाके हैं अगर बहां पर जाकर आफर्स की जाए बहुत अच्छे बच्चे निकलते हैं अमने देखा है हमने बहुत अच्छे निकाले हैं और वह नेशनल लेबल त पहुंच रहे हैं तो कट हुआ जासे सीटी में जहां शुरू से टेलेंट रहा है मुझे पता है यहां पर कुछ ऐसी गेम्स हैं जिनके अंदर बहुत जाए टेलेंट है लेकिन उनको निगलेक्ट किया गया है इस वाज़ा से वह बच्चे जो है नहीं आ रहे हैं उसका बह होती अच्छा कदम है यूथ को स्पोर्ट की तरफ लेकर जाना क्योंकि आमतवर पर देखा गया यह कल्चर बनना शुरू हो गया है कि आज हर जगा पर चाहे वो गाउं हो चाहे वो शहर हो हर जगा पर नशी की चपेंड में हमारे यूबा है लगि इस तरह की जो कारेक्रम पिते लेगा